हाँ तो मेरे हीरो, क्या हाल चाल? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और अच्छे से स्टडी आप लोग कर रहे होंगे। इस video में मैं आपको बताने वाला हूं prashnawali 3.1 का प्रश्न क्रमांक छः सवाल, <laughs> मतलब छठा, और छठे में तीन प्रश्न है। बहुत सिंपल है, अपने मन से समीकरण लिखना है तीनों कंडीशन में, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं सर, है ना। और आपको ऑनलाइन टेस्ट देना है तो गूगल में सर्च कर लीजिएगा Pankaj study centre dot com, वहाँ से आप लोग ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हैं। तो मेरे भाई कहता है एक रैखिक समीकरण ये हमारे पास है, अच्छी बात है, दी गई है। तो दो चरों में एक ऐसी और रैखिक समीकरण लिखिए ताकि प्राप्त युग्म का ज्यामितीय निरूपण जैसा कि ऐसा हो, प्रतिच्छेदी करती रेखा को दर्शाता हो, समांतर रेखा को और संपाती रेखा को। तो आइए तीनों कंडीशन के लिए हम समीकरण एकदम सिंपल लिख देते हैं। पहला आप लोग देखो कैसे लिखना है। ये समीकरण हमारे पास है, पहला को सॉल्व कर रहे हैं। हमें करना है क्या, पहला में प्रतिच्छेदी करती रेखाएं को संतुष्ट करें। तो प्रतिच्छेदी करती रेखाएं का कंडीशन क्या है सर कि a1 बटा में a2 और बराबर नहीं b1 बटा में b2, ये होना चाहिए सर, है ना। इस प्रकार के बराबर नहीं होना चाहिए। तो आप क्या करो, इस समीकरण को देख करके, पहला है ना, तो पहले इसमें देखो समीकरण दिया गया है टू एक्स प्लस के थ्री वाई माइनस के आठ और ये है बराबर जीरो, समीकरण एक है, है ना। तो इसका जो हम नेक्स्ट समीकरण लिखेंगे इसको संतुष्ट करना चाहिए। आप ये दो एक्स है ना, क्या दिक्कत है, आप लिखना दीजिए, कुछ भी लिख दीजिए, चार एक्स लिख दीजिए, मैंने काट दिया। अब ध्यान रखना कि आगे जो भी लिखेंगे, लिखने के बाद ये दोनों आपस में बराबर नहीं होना चाहिए। जैसे कि ए वन बटा ए टू की तुलना करेंगे तो ये दो बटा चार आएगा, तो काटेंगे तो कितना होगा, एक बट्टा दो होगा, काट करके एक बट्टा दो निकलेगा। तो इधर वैसा ही मान रखना कि काटने उठने पर एक बट्टा दो ना आए, नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगा ना। तो हम यहाँ पे रख देते हैं, चलो नौ वाई रख देते हैं। आप काट के देखो तीन तीन नौ, एक बट्टा तीन हो जाएगा। तो और इधर रख देते हैं प्लस का, चलो सात बराबर जीरो, ये हो जाएगा समीकरण दो। यही हमारे पास आंसर हो जाएंगे। कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत पहला का देख लो, इससे हम सेटिस्फाइड, इस दोनों को तुलना करो तो इसको इसको दर्शा देगा, है ना। तो आपने पहला का यही नहीं कह रहा था प्रतिच्छेदी करती रेखाएं का, तो ये हमारे पास आंसर आ गया सिंपल। बस आपको समीकरण लिखना है। अब मान लो कि दूसरा आपको सॉल्व करना है, दूसरा समांतर रेखाएं। तो समांतर रेखाएं का कंडीशन क्या है कि ए वन बटा में ए टू बराबर होना चाहिए बी वन बटा बी टू, लेकिन बराबर नहीं होना चाहिए सी वन बटा सी टू के, ऐसा होना चाहिए। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं सर। हम क्या करेंगे सर, समीकरण हमको दे रखा है, ये दूसरा हम सॉल्व कर रहे हैं। समीकरण दे रखा है टू एक्स प्लस के थ्री वाई माइनस के आठ बराबर में जीरो, यही ना समीकरण दे रखा है। तो कुछ ऐसा मान रखो कि दो मान तक तो बराबर हो लेकिन तीसरा मान तक बराबर ना हो। तो रख लेते हैं दो एक्स है ना, तो मान लो दो दूना चार, इसको हम रख लेते हैं चार एक्स।
प्लस में तीन है ना, तो इसको मान लेते हैं छः वाई और माइनस के आठ है तो इधर मान लेते हैं प्लस के नौ। अब देखो ये बराबर होगा नहीं होगा, ये दोनों तो बराबर, दो ए वन बटा ए टू तुलना करेंगे तो दो बटा चार आएगा तो एक बटा दो निकल जाएगा, बी वन बटा बी टू की तुलना करेंगे तो तीन बटा तीन बटा छः यानी काटेंगे तो एक बटा दो, तो इसका भी एक बटा दो, इसका भी एक बटा दो, दोनों बराबर हो जाएंगे, लेकिन तीसरा बराबर नहीं होगा। देख लो वो आठ बटा नौ हो जाएगा, बराबर नहीं होगा, है कि नहीं। तो हम कह सकते हैं ये हमारे पास सेटिस्फाइड कर रहा है इस कंडीशन को, है ना। ये समीकरण एक रहेगा, ये समीकरण दो, और यही हमारे पास आंसर निकल करके आ जाएंगे। आप कुछ भी ले सकते हैं समीकरण, इसमें कोई दिक्कत नहीं है मेरे भाई। तो आपने दूसरा सॉल्व कर लिया, उसी तरीके से तीसरा हम सॉल्व करते हैं सर, कोई दिक्कत नहीं। संपाती रेखा है, संपाती रेखा का कंडीशन ये है कि ए वन बटा ए टू होना चाहिए। संपाती रेखा का कंडीशन यहाँ मैं लिख के बताता हूँ कि ए वन बटा में ए टू होना चाहिए बराबर बी वन बटा में बी टू होना चाहिए और बराबर सी वन बटा में सी टू होना, यानी तीनों बराबर होना चाहिए। तो आप क्या करो बराबर करने के लिए, पहले तीसरा है ना, तो टू एक्स प्लस के थ्री वाई माइनस के आठ बराबर में जीरो, इन सभी का तीन गुना लिख दो, बात खत्म। कुछ भी तीन गुना में हम क्या लिखेंगे, जैसे कि दो दूना चार होता है, है ना, दो तिहाई छः, छः वाई छः एक्स लिख दो, प्लस के तीन तिहाई नौ वाई लिख दो और इधर माइनस के चौबीस लिख दो, बराबर जीरो हो गया। ये देखो ये तीनों बराबर होगा, तुलना करके देखो एक बटा तीन, एक बटा तीन, एक बटा तीन आ जाएगा, देख लो बराबर करके, ये हमारे पास आंसर निकल करके आ जाएंगे। तो आपने देखा छठा प्रश्न, और छठे प्रश्न को बेहतरीन तरीके से आपने समझा, है ना। मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए bye, take care, love you, जय हिंद, जय भारत।